नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में computer teacher भर्ती के लिए चाहिए बस एक योग्यता। अब सरकारी स्कूल के बच्चे स्टील के बर्तन में खाएंगे mid day meal. बहुत जल्दी Bihar के लोगों का सफर होगा और आसान। सीएम नीतीश की समाधान यात्रा इस दिन होगी खत्म। टेस्ट डेब्यू के बाद के एस भरत ने मां को लगाया गले। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में computer teacher भर्ती के लिए चाहिए बस एक योग्यता। अगर आप भी computer teacher के रूप में भर्ती पाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की कैबिनेट बैठक में computer teacher के 7,360 पदों पर भर्ती के लिए स्वीकृति दी गई है। अगर आप भी इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपको कंप्यूटर साइंस विषय के साथ एसटीईटी परीक्षा पास होना अनिवार्य है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एसटीईटी यानी स्टेट टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है। रिपोर्ट के अनुसार राज्य में फिलहाल सत्रह हजार से ज्यादा अभ्यर्थी कंप्यूटर साइंस के साथ एसटीईटी पास है। वहीं वहीं राज्य के सरकारी स्कूलों में अभी केवल तीन सौ सत्ताईस computer teacher हैं जो अलग अलग सरकारी स्कूलों में कार्यरत हैं। Kerala High Court के Justice K.Vinod Chandran होंगे Patna HC के chief justice. Supreme court collegium के द्वारा Kerala High Court के वरिष्ठतम न्यायाधीश Justice K.Vinod Chandran को Patna HC के चीफ जस्टिस के रूप में नियुक्ति को लेकर अनुशंसा की गई, जिसके बाद अब वे Patna HC के चीफ जस्टिस होंगे। बता दें कि Patna HC के चीफ जस्टिस का सीट पूर्व चीफ जस्टिस संजय करोल के सुप्रीम कोर्ट में पदोन्नति होने के बाद से खाली है और अभी एक्टिंग चीफ जस्टिस के तौर पर जस्टिस चक्रधारी चरण सिंह कार्य कर रहे हैं। जानकारी के लिए बता दें कि Kerala High Court के Justice K.Vinod Chandran Patna HC के चीफ जस्टिस का शपथ केंद्र सरकार के द्वारा मुहर लगाए जाने के बाद लेंगे। अब सरकारी स्कूल के बच्चे स्टील के बर्तन में खाएंगे mid day meal. Bihar सरकार के द्वारा Bihar के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को दिए जाने वाले mid day meal को लेकर एक बड़ा फैसला लिया गया है। बता दें कि अब बच्चों को mid day meal steel के बर्तन में दिया जाएगा। इसके लिए Bihar के प्राथमिक और मध्य प्राथमिक सत्तर हजार से अधिक स्कूलों के लिए स्टील के बर्तन की खरीदारी इकतीस मार्च तक कर ली जाएगी। मालूम हो कि इससे पहले बच्चों को टीन से बने बर्तन में भोजन परोसा जाता था। इसको लेकर कई तरह के सवाल भी उठाए गए थे, जिसके बाद केंद्रीय अध्ययन से यह बात सामने आई कि बच्चों को टीन में खाना देना स्वास्थ्य के लिहाज से ठीक नहीं है। इसी को देखते हुए सरकार के द्वारा यह निर्णय लिया गया है। बता दें कि इसके लिए राज्य के सभी जिलों के डीएम को निर्देश भेज दिया गया है। NIT patna के 609 छात्रों को मिली campus placement. Bihar के प्रसिद्ध engineering college national institute of technology के 609 छात्र छात्राओं को प्लेसमेंट सेल में राष्ट्रीय स्तर की 120 से अधिक कंपनियों के द्वारा प्री प्लेसमेंट ऑफर दिया गया है। इन सभी का एवरेज पैकेज 14 लाख तथा मिनिमम 7 लाख रुपए तक का है। इसके अलावा सीआरईडी और गूगल कंपनी के द्वारा बावन लाख और अड़तालीस लाख का सालाना पैकेज भी दिया गया है। बता दें कि अभी और 80 से 90 कंपनियां कैंपस प्लेसमेंट के लिए आने वाली है। जानकारी के लिए बता दें कि आने वाली कंपनियों में भारत सरकार की नवरत्न company cabinet secretariat engineering India limited, ONGC, Bharat electronic limited जैसी कंपनियों के नाम शामिल हैं।
Patna में आज से शुरू हो रही दुनिया की सबसे बड़ी खेल प्रतिभा खोज प्रतियोगिता। Bihar की राजधानी Patna के कंकड़बाग स्थित पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आज से दुनिया के सबसे बड़ी राष्ट्रीय अंतरजिला जूनियर एथलेटिक्स मीट की शुरुआत हो गई है, जो कि 12 फरवरी तक चलेगी। बता दें कि इस खेल प्रतिभा खोज प्रतियोगिता का उद्घाटन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा शाम चार बजे किया जाएगा। बता दें कि यह पहली बार है जब Bihar में इस प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार इस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए देश के 600 जिलों में से 6000 से अधिक एथलीट Patna आए हैं। वहीं अगर Bihar के प्रतिभागियों की बात करें तो Bihar के अड़तीस जिलों और दो पुलिस जिलों से लगभग 520 खिलाड़ी इस प्रतियोगिता में भाग ले रहे हैं। इस प्रतियोगिता से जिन खिलाड़ियों का चयन किया जाएगा उन्हें ओलंपिक के लिए तैयार किया जाएगा। बहुत जल्दी Bihar के लोगों का सफर होगा और आसान। Bihar के लोगों का सफर बहुत जल्दी और भी आसान होने वाला है। बता दें कि वर्ष 2024 तक Bihar के लोगों को एक छह लेन का नया पुल और एक नेशनल हाईवे का सौगात मिलने वाला है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार गंगा नदी पर अगस्त 2018 से बन रहे औंटा सिमरिया के बीच अप्रोच सहित करीब आठ दशमलव एक पांच किलोमीटर लंबाई की छह लेन नए पुल का निर्माण करीब एक हजार एक सौ इकसठ करोड़ की लागत से 2024 तक पूरा कर लिया जाएगा। इसके साथ ही सिमरिया से खगड़िया तक बनाया जा रहा करीब सात दशमलव दो तीन किलोमीटर लंबा फोर लेन एनएच इकतीस भी अगले साल तक करीब पाँच सौ सड़सठ करोड़ की लागत से बनकर पूरा हो जाएगा। जानकारी के लिए बता दें कि इस पुल और एनएच का निर्माण होने से वैसे लोगों का सफर बहुत आसान हो जाएगा जो उत्तर से दक्षिण आते या जाते हैं। Bihar Police में सड़सठ हजार नए पदों का होगा सृजन। बीते दिन बुधवार को गृह विभाग के द्वारा राज्य में पुलिस के सड़सठ हजार नए पदों के सृजन का संकल्प जारी कर दिया गया है। बता दें कि इन पदों पर एक साल में करीब चार हजार एक सौ बेरासी करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए खर्च आएंगे। Bihar Police में साल 2026 तक दो दशमलव पाँच छह लाख पुलिसकर्मियों की जरूरत को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। बता दें कुल सड़सठ हजार पदों में अड़तालीस हजार चार सौ सैंतालीस पदों पर सीधी नियुक्ति होगी, जिनमें बीस हजार नौ सौ सैंतीस पद दरोगा और समकक्ष होंगे। सिपाही चालक के पांच हजार पांच सौ और सिपाही के बाईस हजार दस पद है। इसके अलावा इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम का दूसरा चरण लागू करने के बाद उन्नीस हजार दो सौ अट्ठासी पद भरे जाएंगे। इन दोनों को वित्त विभाग और कैबिनेट के द्वारा पहले ही मंजूरी दे दी गई है। बच्चों का पारिवारिक व पढ़ाई के इतिहास का ब्यौरा portal पर होगा दर्ज। कुछ दिनों पहले Bihar शिक्षा परियोजना परिषद की बैठक में यह जानकारी दी गई है कि बहुत जल्द ही Bihar के स्कूलों में चाइल्ड ट्रैकिंग सिस्टम लागू किया जाएगा, जिसके तहत कक्षा एक से बारहवीं तक के बच्चों को एक आईडी नंबर मिलेंगे जो उनके आईडी कार्ड पर दर्ज होगा, जिसमें बच्चों के पारिवारिक व पढ़ाई के इतिहास का पूरा ब्यौरा दर्ज होगा। बता दें कि स्कूलों को कक्षावार प्रत्येक बच्चों से जुड़ी पूरी जानकारी you DISE में भरवाई जाएगी। इसके लिए स्कूलों को 15 फरवरी तक का समय दिया गया है। बता दें कि इससे पहले you DISE पर केवल स्कूल की मूलभूत सुविधाएं, शिक्षकों की जानकारी और बच्चों की संख्या दर्ज होती थी, लेकिन अब बच्चों से जुड़ी सारी जानकारियां भी इस पर दर्ज की जाएंगी।
भारत से नेपाल सीमा में एंट्री के दौरान दो उज्बेकिस्तान महिला गिरफ्तार। भारत नेपाल सीमा पर तैनात बीओपी 323/25 पर एसएसबी के द्वारा बड़ी कार्रवाई की गई है। बता दें कि इन्होंने भारत नेपाल सीमा से दो उज्बेकिस्तान महिला को और एक भारतीय नागरिक को अपने हिरासत में लिया है। जिन महिलाओं को हिरासत में लिया गया है उसमें से एक की पहचान रेनो से तो वहीं दूसरे की पहचान उगली जून से की गई है। बता दें कि इन दोनों महिलाओं के पास से जांच पड़ताल के दौरान उज्बेकिस्तान का पासपोर्ट भी मिला है। वहीं जिस भारतीय युवक को हिरासत में लिया गया है उसकी पहचान सीतामढ़ी के बथनाहा थाना के हरिबेला के अमित कुमार के रूप में की गई है। फिलहाल अभी सभी से पूछताछ चल रही है। हालांकि पूछताछ के दौरान पुलिस को भाषा समझने में दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है, जिस वजह से ट्रांसलेटर की भी खोज की जा रही है। JDU MLC Radhacharan sah ने की इतने करोड़ टैक्स की चोरी। मंगलवार की सुबह से JDU MLC Radhacharan sah के Patna, दिल्ली समेत 18 से ज्यादा ठिकानों पर छापेमारी की गई है, जिसमें यह बात सामने निकल कर आई है कि Radhacharan sah ने 200 करोड़ रुपए टैक्स की चोरी की है। इसके साथ ही जांच में यह भी पता चला है कि उनकी साठगांठ बालू माफियाओं के साथ भी रहे हैं। बता दें कि आयकर विभाग की टीम को छापेमारी के दौरान उनके Patna आवास से एक डायरी मिली है, जिसमें राज्य के खास लोगों के नाम और उन्हें दिए गए पैसों के बारे में ब्यौरा दर्ज है। वहीं अब यह उम्मीद की जा रही है कि इस डायरी से कुछ बड़े और अहम खुलासे हो सकते हैं। मालूम हो कि उनके ठिकानों पर बीते दो दिन से छापेमारी की जा रही है और अब तक यह पुष्टि नहीं की गई है कि छापेमारी कब तक चलने वाली है। Patna और Bihar Museum को किया जा रहा है इंटरकनेक्ट। बीते दिन बुधवार को Patna म्यूजियम के निरीक्षण के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि जब हमें Bihar में काम करने का मौका मिला तो हमने अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर Bihar Museum बनवाया। उन्होंने कहा कि Bihar Museum की तरह देश का कोई दूसरा म्यूजियम नहीं है और अब Patna म्यूजियम और Bihar Museum को एक दूसरे को आपस में इंटरकनेक्ट किया जा रहा है, ताकि जो लोग यहाँ पर आए वे दोनों संग्रहालय को आसानी से देखकर कई जानकारियां प्राप्त कर सके। उन्होंने कहा कि ये सभी जानकारियां हिंदी और अंग्रेजी में बड़े अक्षरों में लिखवाया जाएगा ताकि लोग और भी बेहतर तरीके से पढ़कर समझ सके। इसके साथ ही अगर गंगा गैलरी बन जाए तो यहाँ पर एकमात्र गंगा जल रखवाने का भी व्यवस्था की जाएगी। सीएम नीतीश की समाधान यात्रा इस दिन होगी खत्म। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के समाधान यात्रा में एक बार फिर से बदलाव किया गया है। बता दें कि अब समाधान यात्रा 15 फरवरी को समाप्त होने के बदले 16 फरवरी को होगी। दरअसल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी समाधान यात्रा 10 फरवरी से 15 फरवरी तक लगातार करने वाले थे, लेकिन अब 12 फरवरी को एक दिन के लिए समाधान यात्रा को कैंसिल कर दिया गया है, जिसकी वजह से समाधान यात्रा की समाप्त होने की तारीख 15 फरवरी से बदलकर 16 फरवरी कर दी गई है। बता दें कि अब बदले हुए समाधान यात्रा के शेड्यूल को भी जारी कर दिया गया है। जारी किए गए शेड्यूल के अनुसार 10 फरवरी को सीएम नीतीश की समाधान यात्रा पूर्णिया और मधेपुरा जाएगी। ग्यारह फरवरी को भागलपुर और जमुई, तेरह को रोहतास और औरंगाबाद, चौदह को मुजफ्फरपुर और समस्तीपुर, पंद्रह को गोपालगंज और पूर्वी चंपारण और 16 फरवरी को बेगूसराय और Patna में खत्म हो जाएगी।
सीएम नीतीश पर Chirag पासवान का तीखा प्रहार। लोजपा रामविलास प्रमुख Chirag पासवान के द्वारा Patna एयरपोर्ट पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तीखा प्रहार किया गया। उन्होंने कहा कि सीएम नीतीश कुमार की विश्वसनीयता आज के समय में लोगों के बीच काफी कम हो गई है। Chirag पासवान ने कहा कि नीतीश कुमार के द्वारा पहले ही खुद कहा गया है कि अब दूसरी पार्टी को आगे बढ़ाना है। जब से उन्होंने यह बात कही है तब से ही जेडीयू का भविष्य अंधकारमय हो गया है। उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी नागालैंड के विधानसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करेगी। इसके साथ ही उन्होंने नीतीश कुमार पर तंज कसते हुए कहा कि छपरा में जो घटना घटित हुई है वह जानबूझकर प्रशासन के द्वारा करवाई गई है। इस घटना पर महागठबंधन के किसी भी लोगों के द्वारा बोली नहीं निकल रही। अब यहां की जनता को मुख्यमंत्री पर कोई भरोसा नहीं रहा। टेस्ट डेब्यू के बाद केएस भरत ने मां को लगाया गले। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आज खेले जा रहे बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के पहले टेस्ट मैच में दो भारतीय खिलाड़ियों का डेब्यू हुआ है। बता दें कि एक आंध्र प्रदेश के विकेटकीपर केएस भरत है तो वहीं दूसरा सूर्य कुमार यादव है। मालूम हो कि केएस भरत काफी लंबे समय से भारत की टीम में शामिल है, लेकिन अब जाकर उन्हें डेब्यू मिला है। उन्होंने अपनी डेब्यू होने की खुशी अपने मां को गले लगाकर मनाया। वहीं उनका अपनी मां को गले लगाने वाला फोटो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। बता दें कि उन्हें डेब्यू करने का मौका ऋषभ पंत के बाहर होने की वजह से मिली है। मालूम हो कि केएस भरत ने टेस्ट के जरिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू किया है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मुटु रंगीला, रंजीत मिश्रा, अमर आजाद, उमेश ऋषिदेव, रवि कुमार राम, रामनौवी मांझी, शंकर मुखिया, रंजीत यादव, कन्हैया कुमार, मोहम्मद नौशद राजा, अर्जुन राम, रविशंकर, अमित कुमार, गोनर शर्मा, मृत्युंजय कुमार, नुनो गोलू कुमार। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र के सरकारी स्कूलों में बच्चों को दिया जाने वाला मिड डे मील का भोजन कैसा रहता है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।